दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आप अपना नया pan card बना रहे हैं या pan card में कुछ डिटेल्स गलत है उसको आप सुधार कर रहे हैं, तो उस टाइम पे जो है ना आपको अपना एक फोटो अपलोड करना होता है और एक सिग्नेचर अपलोड करना होता है और डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना होता है। अगर हम फोटो सिग्नेचर की बात करें तो बताया गया है कि 200 DPI में JPEG format में आपका फोटो होना चाहिए और साढ़े तीन सेंटीमीटर इसका हाइट होना चाहिए और ढाई सेंटीमीटर इसका विड्थ होना चाहिए, पचास के से कम का होना चाहिए। और सिग्नेचर में बोला गया है कि दो सौ DPI में आपका कलर सिग्नेचर यहाँ पे होना चाहिए। इसका डायमेंशन बोला गया है कि दो सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए और साढ़े चार सेंटीमीटर इसका जो है ना विड्थ होना चाहिए, पचास के से कम का होना चाहिए। और यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स बोला गया है पीडीएफ फॉर्मेट में तीन सौ के से कम का होगा। तो फोटो और सिग्नेचर और डॉक्यूमेंट्स आपको बनाने के लिए सिंपली गूगल ओपन करना है और गूगल पे आपको सर्च करना है I M A resizer लिख के। जैसे ही आप ये लिख के सर्च करेंगे आपके सामने I M A resizer dot com का एक वेबसाइट आएगा, आप इसके ऊपर क्लिक कीजिएगा। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने resize image in centimetre, millimetre, inch और पिक्सल का ऑप्शन आएगा। आप यहाँ पे चेंज फाइल साइज के ऊपर क्लिक कीजिएगा और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके सामने आएगा रिसाइज इमेज इन केबी और एमबी। अब आपको यहाँ पे अपना फोटो सेलेक्ट करना है जिस फोटो को आप pan card के वेबसाइट पे अपलोड करना चाहते हैं। हम यहाँ से फोटो सेलेक्ट कर लिए। अब फोटो सेलेक्ट करने के बाद अब यहाँ पे बोलेगा फाइल साइज, तो फाइल साइज हम क्या कर लेते हैं, तो मेरा पचास के बी से कम बोला गया है, हम अड़तालीस के बी कर लेते हैं। फॉर्मेट बोला गया है जेपीईजी, तो हम जेपीजी कर लेते हैं। उसके बाद नीचे आएंगे और यहाँ पे कंप्रेशन सेटिंग के ऊपर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे चेंज क्वालिटी के ऊपर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके सामने इमेज रिसोल्यूशन का यहाँ पे सेक्शन खुल के आएगा। अब यहाँ से आपको सेंटीमीटर सेलेक्ट कर लेना है। अब सेंटीमीटर सेलेक्ट करने के बाद बोला गया है साढ़े तीन सेंटीमीटर इसका जो है ना वो होना चाहिए हाइट और ढाई सेंटीमीटर इसका होना चाहिए विड्थ। तो हम यहाँ से क्या करेंगे कि विड्थ करेंगे दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर और हाइट करेंगे यहाँ से कितना, तो तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर। इस टाइप से हम करेंगे और ऊपर आएंगे और ऊपर आने के बाद हम नेक्स्ट डाउनलोड के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम नेक्स्ट डाउनलोड के ऊपर क्लिक करेंगे ये मेरा लगभग इकतालीस के बी में जो है ना फोटो डाउनलोड हो चुका है। और फोटो डाउनलोड करने के बाद यहाँ पे हम आएंगे, नो फाइल सिलेक्टेड है, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम डाउनलोड में आएंगे। अभी आप देख सकते हैं I M A resizer से हमने बयालीस के बी में इसको तीस अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को डाउनलोड किया है जेपीईजी फॉर्मेट में। अब हम इसको यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद हम अपलोड के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देखिएगा तो यहाँ पे जो है ना फोटो अपलोड हो चुका है। अब आपको सिग्नेचर अपलोड करना है साढ़े चार सेंटीमीटर विड्थ और दो सेंटीमीटर हाइट वाला। तो हम इसी वेबसाइट पे आएंगे, अपलोड न्यू फोटो के ऊपर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम सिलेक्ट फाइल के ऊपर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ से मुझे सिग्नेचर, तो हम अपना सिग्नेचर यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। सिग्नेचर सिलेक्ट करने के बाद हम के बी अड़तालीस के बी ही रहने देंगे, फॉर्मेट जेपीईजी ही रहने देंगे और यहाँ पे हम आएंगे विड्थ को करेंगे चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर, तो चार दशमलव पाँच कर दिए और हाइट मुझे करना है दो सेंटीमीटर, ये हम कर लेंगे। और करने के बाद हम ऊपर आएंगे और ऊपर आने के बाद हम नेक्स्ट डाउनलोड के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम नेक्स्ट डाउनलोड के ऊपर क्लिक करेंगे ये मेरा इकतीस दशमलव आठ के बी का जो है ना सिग्नेचर डाउनलोड हो चुका है। हम एन एस डी एल के वेबसाइट पे आएंगे नो फाइल सिलेक्टेड है, हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे। अभी आप देख सकते हैं डाउनलोड में हम ऑलरेडी हैं। I am resizer से हमने जेपीईजी फॉर्मेट में 30 अक्टूबर 2024 को बत्तीस के में सिग्नेचर डाउनलोड किया है, इसको सेलेक्ट करेंगे और अपलोड के ऊपर हम क्लिक करेंगे। अपलोड के ऊपर क्लिक करने के बाद आप अभी देख सकते हैं फोटो और सिग्नेचर दोनों अपलोड हो चुका है। अब आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है, तो डॉक्यूमेंट्स को पीडीएफ में बनाने के लिए सिंपली आप क्या करेंगे कि यहाँ पे आप सर्च करेंगे जेपीजी टू पीडीएफ लिख के सर्च करेंगे। ये सर्च करने के बाद आपके सामने यहाँ पे I love PDF dot com का वेबसाइट आएगा, आप इसके ऊपर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सिलेक्ट जेपीजी इमेज के ऊपर आप क्लिक करेंगे। जैसे मान लीजिए कि आपका कोई फोटो है, जैसे मान लीजिए कि हम ये इस आधार कार्ड का फोटो है मेरा, हम इसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पे कन्वर्ट टू पीडीएफ के ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये हम पीडीएफ यहाँ पे डाउनलोड पीडीएफ के ऊपर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये हमारा पीडीएफ जो है ये डाउनलोड हो गया। और पीडीएफ डाउनलोड करने के बाद हम यहाँ पे नो फाइल सिलेक्टेड है, हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद हम डाउनलोड में आएंगे। डाउनलोड में आने के बाद जैसे मान लीजिए कि ये मेरा पीडीएफ है, हम इसको यहाँ से क्या करेंगे, यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पे अपलोड के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम अपलोड के ऊपर क्लिक करेंगे, मेरा पीडीएफ जो है ना वो सक्सेसफुली हम अपलोड कर दिए हैं। अगर हम पीडीएफ कोई गलत अपलोड हो गया तो हम यहाँ से रिमूव के ऊपर क्लिक करके हम इसको रिमूव भी कर सकते हैं। दूसरा कोई डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है तो आप यहाँ पे जो है ना इसको अपलोड कर सकते हैं। तो इस टाइप से आज की इस वीडियो में आपने जाना कि अगर आप Pan Card को अपडेट कर रहे हैं, यानी कि सुधार कर रहे हैं या नया Pan Card बना रहे हैं, तो उसमें जो फोटो सिग्नेचर या डॉक्यूमेंट्स मांगा गया है इसको आप कैसे अपलोड करेंगे। अगर मेरी दी हुई जानकारी आपको पसंद आता है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए एंड ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मैं आपसे विदा लेना चाहूंगा। तब तक आप लोग देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल FORM FILLUP की knowledge.